किसान भाइयों, बीन्स पर आर्दगलन,जड़गलन, तना गलन और डंपिंग ऑफ की रोग आ रही है तो क्या करना चाहिए, इसकी रोकथाम हम कैसे करें। तो किसान भाइयों, बरसात पर अधिक बारिश होने पर बीन्स पर आर्दगलन,जड़गलन, तना सड़न देखने को मिलता है। यह एक फंगस रोग होता है। इसकी रोकथाम नहीं किया गया तो पूरा खेत पर रोग फैल सकता है और पूरा खेत पर फैलने के बाद रोग को कंट्रोल नहीं किया जा सकता है। इसलिए सही समय पर दवा का प्रयोग करना चाहिए। यह रोग किसान भाइयों कभी ना हो, इसके लिए रोपाई से पहले किसान भाइयों खेत पर अच्छी तरीके से खाद उर्वरक दे रहे हैं तो उस समय ट्राइकोडर्मा का प्रयोग करें। ट्राइकोडर्मा प्रति एकड़ किसान भाइयों प्रयोग करें पाँच से छः के जी और इसके साथ में दूसरा प्रयोग करें रोपाई के समय बीज को अच्छे तरीके से उपचारित करना चाहिए। उपचारित अगर दवा का प्रयोग करते हैं तो थीरम, बाविस्टीन ये सभी से उपचारित करें। दो से तीन ग्राम दवा का प्रयोग किसान भाइयों एक के जी बीज के साथ प्रयोग करें। इस प्रकार से रोपाई करते हैं तो जो आठ से दस दिन का हो जाता है जन्म के बाद तो वह डंपिंग या जड़ गलन की समस्या नहीं होती है, आर्दगलन की समस्या देखने को नहीं मिलती है। लेकिन जब पौधा बड़े हो जाता है और अधिक बारिश होती है, खेतों पर जल जमा होने लगता है, तो इससे किसान भाइयों का पत्तियां पर काला धब्बे देखने को मिलता है। धीरे धीरे वह पत्तियां अधिक ऊपर तक चढ़ जाने पर आर्दगलन की समस्या आ जाती है और किसान भाइयों जड़ सड़न की भी समस्या आती है। इससे पौधा मुरझाकर अपने आप गिर जाता है, झड़ जाता है और साथ में किसान भाइयों पूरा फसल खराब हो जाता है। अगर सही समय पर दवा का छिड़काव नहीं करते हैं तो यह पूरी फसल खराब होने की संभावना बनी रहती है। तो किसान भाइयों, इसके लिए आपको सही समय पर दवा का छिड़काव करना चाहिए। कीटनाशक दवा के साथ में किसान भाइयों फंगिसाइड दवा का छिड़काव करें और खेतों पर जल जमाव होने ना दें। किसान भाइयों, फंगस जो दवा है आप उसका प्रयोग कर सकते हैं। यूपीएल कंपनी का साफ का प्रयोग करें और टेबुपर नाम एक दवा आती है, उसमें टेबुकोनाजोल और सल्फर की मात्रा होता है। टेबुकोनाजोल दस परसेंट और सल्फर पैंसठ परसेंट होती है। किसान भाइयों इसका प्रयोग करें और उसके साथ में किसान भाइयों स्ट्रोसाइक्लिन नाम की एक एंटीबायोटिक दवा होता है, उसका प्रयोग करें। अब इसका प्रयोग करते हैं तो कितनी मात्रा पर प्रयोग करना है इसे भी आवश्यक होती है किसान भाइयों को। तो किसान भाइयों यूपीएल कंपनी का साफ का प्रयोग कर रहे हैं तो 20 से 25 ग्राम का एक पैकेट आता है, उसे 15 लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे करना है। उसके साथ में टेबुपर नाम की एक दवा आता है, वह 100 ग्राम का आता है, उसे तीन टंकी में पंद्रह पंद्रह करके में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, टेबुपर को 30 से 35 ग्राम ही 15 लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे करें और उसके साथ में किसान भाइयों एस्ट्रोसाइक्लिन जो 6 ग्राम का आता है एक पैकेट, उसका प्रयोग करें। तीनों को प्रयोग करें, यूपीएल कंपनी का साफ का, टेबुपर का और एस्ट्रोसाइक्लिन नाम का एक एंटीबायोटिक दवा होता है। ये तीनों को मिलाकर किसान भाइयों पंद्रह लीटर पानी में स्प्रे करना है। और किसान भाइयों इसे दोबारा छः से सात दिन के अंतराल पर दोबारा स्प्रे करें। अगर इस प्रकार से स्प्रे करते हैं और जल जमाव नहीं होने देते हैं तो जो आर्द्र गलन की समस्या देखने को मिलती है वो अपने आप कंट्रोल हो जाएगा और जो सड़न गलन की समस्या से नियंत्रित पा सकते हैं। तो किसान भाइयों ज़रूर इस दवा का प्रयोग करें। तीनों का अगर सही समय पर स्प्रे करते हैं तो आपका जो बीन्स होगी वह सड़न गलन जो झुलसा आने वाली होगी वह देखने को नहीं मिलेगा और फसल बर्बाद होने से बच सकता है। तो किसान भाइयों ज़रूर अपने फसलों पर इस दवा का प्रयोग करें और अपने फसल को सुरक्षित रखें। होप किसान साथियों आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो। तो किसान भाइयों अगर वीडियो पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, फिर नेक्स्ट टॉपिक पर फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।